ऐसा कहा जाता है कि युवा वर्ग पूरी देश की अर्थव्यवस्था विकास का आधार होते हैं। ऐसे में अभी हाल ही में हम देख पा रहे हैं कि भारत में बेरोजगारी की स्थिति काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ने एक रिपोर्ट प्रस्तुत की है और इस रिपोर्ट में उसने युवा वर्ग में बढ़ती बेरोजगारी पर भारत और वैश्विक लेवल पर इस पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, किन स्थितियों में कैसे कैसे युवा बेरोजगार हो रहे हैं, इस पर उसने चर्चा की है। तो Drishti IAS के इन न्यूज़ प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं गीतांजलि। आज का हमारा टॉपिक इसी रिपोर्ट के इर्द गिर्द होगा, यानी आज का हमारा विषय होगा दुनिया में युवा बेरोजगारों की स्थिति पर। पूरी दुनिया में, भारत में युवा बेरोजगारी की स्थिति क्या है, कैसे किन स्थितियों में वे बेरोजगार हो गए हैं और इसकी बढ़ती संख्या क्या हो गई है, यानी वर्तमान में इसकी क्या स्थिति है, आज इस पूरे तथ्य पर, इससे संबंधित क्या कुछ बिंदु हैं, इस पर हम चर्चा करेंगे। आइए सबसे पहले देखते हैं उन बिंदुओं पर जो हमारे आज के पूरे सेशन में चर्चा के बिंदु होंगे या मुख्य बिंदु होंगे। पहले देखेंगे हम खबर के बारे में, फिर जानेंगे अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के बारे में, यह संगठन क्या है, कैसे कार्य करता है, कब यह अस्तित्व में आया। फिर देखेंगे इसकी हालिया रिपोर्ट को, global employment trends for youth 2022 report, जिसमें इसने वैश्विक लेवल पर क्या स्थिति है युवाओं की बेरोजगारी को लेकर और भारत में इसकी क्या स्थिति है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। रिपोर्ट की सिफारिशों के बारे में देखेंगे, फिर समाधान और इसके अंतर्गत क्या कुछ सुझाव शामिल हैं इसको देखेंगे। फिर इस पूरे एपिसोड से संबंधित एक प्रश्न लेंगे जो कि आपको अभ्यास के लिए दिया जाएगा। यदि बात करें कि यह जो पूरा टॉपिक है वह किस विषय या किस पेपर से संबंधित है, तो यह सामान्य अध्ययन या जीएस पेपर टू से संबंधित है, जिसमें टॉपिक क्या है, महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संस्थान, इससे जुड़ा यह पूरा विषय है। तो आइए इसकी शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं खबर को। यह खबर द हिंदू में प्रकाशित की गई थी। खबर है youth employment deteriorated in India, जो कि ILO की एक रिपोर्ट है। रिपोर्ट क्या थी अभी हमने देखा, global employment trends for youth की स्थिति क्या है वर्ष 2022 में, इस पूरी रिपोर्ट में इसके बारे में चर्चा की गई है। दरअसल अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन ने इस रिपोर्ट में चर्चा करते हुए कहा है कि वर्ष 2020, 21 और 22 ये तीनों ही वर्ष युवा वर्ग में बेरोजगारी को लेकर काफी संकट भरे रहे हैं, काफी चुनौती भरे रहे हैं, जिसमें उसने पूरे विश्व के साथ साथ भारत में इसकी क्या स्थिति है, भारत में युवा वर्ग में बेरोजगारी किस लेवल तक बढ़ गई है, भारत में महिला जो युवा हैं उनके सामने रोजगार के संकट पुरुष युवा वर्ग की तुलना में कितने ज्यादा बढ़ गए हैं, इस पर चर्चा की गई है। इसके अलावा इस पूरी रिपोर्ट में भारत में जो घर पर महिला काम कर रही है उसे कैसे शामिल किया गया है इस रिपोर्ट में, उसे श्रम के अंतर्गत अभी तक शामिल क्यों नहीं किया गया है, यह एक असंगठित क्षेत्र के रूप में क्यों लिया गया है, इसके बारे में भी चर्चा की गई है। तो आज का हमारे बिंदु के अंतर्गत सबसे पहले हम देखते हैं क्या अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन को, कि यह अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन है क्या, यह कब अस्तित्व में आया। तो वर्ष 1919 में वर्साय की संधि के द्वारा, यानी जब प्रथम विश्व युद्ध समाप्त हुआ तो वर्साय की संधि हुई और वर्साय की संधि के साथ ही अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन यानी इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन अस्तित्व में आया। इस पूरी संस्था को लाने का मुख्य उद्देश्य उस समय जो मजदूर थे, जो श्रमिक थे, उनके अधिकारों को कैसे सुरक्षित किया जा सके, उनके अधिकारों को कैसे मान्यता मिले, कैसे वे एक अच्छे वातावरण में, एक अच्छे परिवेश में काम कर सके, उनके जो मानवाधिकार हैं उन्हें सुरक्षित रखा जा सके, इसके लिए इस संगठन की व्यवस्था की गई थी और इस संगठन को लाया गया था। यदि बात करें कि यह संगठन क्या है तो संयुक्त राष्ट्र की यह एकमात्र त्रिपक्षीय संस्था है। त्रिपक्षीय संस्था से तात्पर्य जहां पर तीन पक्ष मौजूद हैं। तीन पक्ष कौन-कौन से? एक तो विभिन्न देशों की सरकारें, दूसरा वो नियोक्ता यानी कंपनी के विनियोक्ता जो कर्मचारियों को नियुक्त करते हैं या मजदूरों को नियुक्त करते हैं, तो उसमें नियोक्ता शामिल है, और तीसरा इसके अंतर्गत शामिल है मजदूर या श्रमिक, यानी मजदूर संगठन या श्रमिक संगठन इसके अंतर्गत शामिल हैं। इसलिए यह पूरे दुनिया की एकमात्र संयुक्त राष्ट्र के अंतर्गत आने वाली त्रिपक्षीय संस्था थी, जो पहली त्रिपक्षीय संस्था भी इसे कहा जाता है, जिसमें इन तीनों के अधिकारों से जुड़े कुछ क्या कुछ मामले हो सकते हैं, क्या कुछ नीतियां हो सकती हैं, इनके बारे में वैश्विक लेवल पर चर्चा की जाती है और मजदूर संगठन के क्या अधिकार हैं, उन पर कैसे बातचीत की जा सकती है, विभिन्न क्षेत्रों में जो भी नियुक्ता हैं वे किन किन परिस्थितियों को मजदूरों को प्रोवाइड कराएंगे, इसके बारे में भी इसमें चर्चा की जाती है। यदि बात करें इस संगठन के सदस्य देशों के बारे में तो इसमें एक सौ सतासी सदस्य देश शामिल हैं, जिसमें सरकार, उसके नियोक्ता और उसके जो मजदूर हैं, श्रमिक हैं, वे सभी इसके अंतर्गत शामिल किए जाते हैं। इसके एक सौ सतासी ही ऐसे प्रावधान हैं जो कि बाध्यकारी हैं, यानी पूरी दुनिया में इनके एक सौ सतासी इन प्रावधानों को माना जाना चाहिए, इसके बारे में यह बात कही गई है। किसको? एक सौ सतासी देशों को इन प्रावधानों के को मानना पड़ेगा, इसके बारे में यह चर्चा करता है। कौन? ILO. यानी इसके इन एक सौ सतासी बाध्यकारी प्रावधानों से ही आप अनुमान लगा सकते हैं कि यह पूरी दुनिया में कितनी महत्वपूर्ण संस्था होगी। आगे बात करें तो यह वर्ष 1946 में संयुक्त राष्ट्र की पहली मुख्य एजेंसी के रूप में बनकर या उभरकर सामने आई थी। यानी संयुक्त राष्ट्र का जब गठन हो गया उसके बाद 1946 में संयुक्त राष्ट्र से संबद्ध यह पहली विशिष्ट एजेंसी के रूप में जानी जाती है। यह पहली इनकी विशिष्ट एजेंसी है जिसका मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जिनेवा में है। यह हमने चर्चा की अंतर्राष्ट्रीय लेबर ऑर्गेनाइजेशन या अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन के बारे में।
इसके अलावा इससे जुड़े कुछ अन्य तथ्य भी देखें यदि, तो इसका उद्देश्य वैश्विक एवं स्थायी शांति हेतु सामाजिक न्याय उपलब्ध करवाना है, या यह भी कहा जा सकता है कि पूरी दुनिया में सामाजिक न्याय उपलब्ध करवाने के लिए विभिन्न क्षेत्रों, संगठनों के बीच शांति स्थापित करने के लिए इसकी स्थापना इसका मुख्य उद्देश्य है। क्या? वैश्विक शांति को स्थापित करना, स्थायी शांति को स्थापित करना, ताकि सामाजिक जो भेदभाव है उसे कम किया जा सके। इस संगठन की मुख्य विशेषता भी यही रही है कि इसने विभिन्न क्षेत्रों में जो रंग भेद है उसे कम करने में भी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है एवं वैश्विक लेवल पर शांति को स्थापित करने में भी इसे महत्वपूर्ण भूमिका दी गई है। इसके लिए ILO को नोबेल प्राइज भी प्रदान किया गया है। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि यह वर्ष कब था जब ILO को नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया था, किसके? शांति के क्षेत्र के लिए। इसके अलावा यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त मानवाधिकारों और श्रमिक अधिकारों को बढ़ावा देती है। जैसे अभी हमने चर्चा भी की कि श्रमिकों को क्या-क्या अधिकार हो सकते हैं, उन्हें कौन-कौन सी बेहतर वातावरण प्रोवाइड कराया जाए जहां पर वे कार्य कर सकते हैं, उनके भोजन, खाने पीने एवं नींद आदि की व्यवस्था की जाए, उनके कार्य के घंटे निर्धारित किए जाएं, इसके बारे में ये जागरूकता फैलाता है और यही इसके मुख्य कार्यों और उद्देश्यों में भी शामिल है। यदि ILO की संरचना की बात करें तो इसमें मुख्य रूप से तीन संस्थाएं हैं जो काम करती हैं। पहली है अंतर्राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन में, जिसे अंतर्राष्ट्रीय श्रम संसद के रूप में भी जाना जाता है, यानी इसे अंतर्राष्ट्रीय श्रम संसद भी कहा जाता है, जहां पर श्रम मानकों एवं ILO की व्यापक नीतियों का निर्धारण किया जाता है। यानी क्या कुछ नीतियां बनाई जा सकती हैं ILO के से, क्या कुछ मानक हैं, इससे संबंधित क्या नीतियां हैं, इनके क्या कैसे निर्धारण किए जा सकते हैं, यह कौन करता है, यह कार्य कौन देखता है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन। दूसरा है शासी निकाय। शासी निकाय इसकी मुख्य बॉडी भी मानी जा सकती है, क्योंकि यहाँ पर विभिन्न कार्य, उनसे संबंधित जो बजट है, उसके कार्यक्रम से संबंधित क्या बजट है, इसके अलॉटमेंट की व्यवस्था की जाती है, इसे देखा जाता है। फिर बाद में इसे वोटिंग के लिए या इसकी पूरी मान्यता के लिए कि इसे कितना बजट दिया जाए, अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में भेजा जाता है। तो कार्यकारी परिषद का यह मुख्य घटक माना जाता है और इसकी प्रतिवर्ष जिनेवा में तीन बैठकें आयोजित की जाती हैं, जबकि अंतर्राष्ट्रीय श्रम सम्मेलन की एक बैठक जिनेवा में प्रतिवर्ष आयोजित की जाती है, जो कब की जाती है, जून में। इसके अलावा इसकी संरचना के अंतर्गत तीसरे संगठन की बात करें तो इसमें है अंतर्राष्ट्रीय श्रम कार्यालय। अंतर्राष्ट्रीय श्रम कार्यालय ILO की मुख्य स्थायी सचिवालय मानी जाती है। यह स्थायी सचिवालय है। यहाँ पर इसकी संपूर्ण गतिविधियों का केंद्र बिंदु माना गया है, यानी इसकी जो जो गतिविधियां होती हैं, कौन-कौन सी रिपोर्ट्स हैं, इनके बारे में क्या जानकारियां हैं, सभी इकट्ठा करके यहाँ पर मुख्य रूप से इस कार्यालय, इस सचिवालय में इससे संबंधित कार्य किया जाता है। यह हमने चर्चा की संरचना के बारे में। आगे इससे जुड़े कुछ अन्य बिंदुओं को देखें यदि, तो ILO के कार्यों को देखें तो इसमें सामाजिक तथा श्रम मुद्दों को हल करने हेतु समन्वित नीतियों एवं कार्यक्रमों का निर्धारण करता है ILO. इसके बारे में हमने चर्चा भी की कि श्रम से संबंधित कौन-कौन से मुद्दे हो सकते हैं, पुरुष एवं महिलाओं की जो कार्य की स्थितियां हैं, कार्य के वेतन हैं, उनकी परिस्थितियां हैं, समय यदि समान है तो सब कुछ समान होना चाहिए, इसके बारे में भी ILO प्रावधान करता है। दूसरे कार्यों में शामिल है अंतर्राष्ट्रीय श्रम मानकों को अपनाना, कार्यान्वयन को नियंत्रित करना। तो अभी हमने पहले भी चर्चा की कि इसमें कौन-कौन से अंतर्राष्ट्रीय श्रम मानक शामिल किए जा सकते हैं जो पूरे देश यानी एक सौ सतासी देश फॉलो करें, उसके बारे में भी यह कार्य इनके संबंधित कार्य का प्रावधान करता है और इनसे संबंधित जो भी कार्यान्वयन है उसको नियंत्रित करने, इसकी देखरेख करने का भी यह कार्य करता है। मानवाधिकारों जैसे काम करने का अधिकार, कि किसे काम करने का अधिकार है, प्रत्येक व्यक्ति को काम करने का अधिकार है। इसके अलावा संघ की स्वतंत्रता, यदि कोई संगठन बना रहा है, कोई समूह बना रहा है तो उनकी कौन-कौन सी स्वतंत्रताएं हैं, उन्हें आप कैसे रोक नहीं सकते, टोक नहीं सकते, किन स्थितियों में वे अपने कार्य कर सकते हैं। बलात् श्रम से सुरक्षा, यानी कि किसी से आप फोर्सफुली काम नहीं करवा सकते, इसे सुरक्षा के बारे में ये जो कि मानवाधिकार के अंतर्गत ही शामिल है, और भेदभाव से सुरक्षा आदि इसके बारे में देखरेख का कार्य करता है कौन, ILO. और सामाजिक श्रम मुद्दों पर भी यह कार्य करता है, यानी कि सामाजिक श्रम पर स्थिति क्या है, भारत में स्थिति क्या है, पूरी दुनिया में स्थिति क्या है, इसके बारे में भी देखरेख करता है। और इस रिपोर्ट में समाज में स्थित जो श्रम की स्थिति है इसके बारे में भी इस बार ILO ने चर्चा की है। तो आइए देखते हैं अब इस रिपोर्ट के बारे में कि यह global employment trends for youth 2022 report क्या है। यह रिपोर्ट इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, जिसके बारे में अभी हमने चर्चा किया, जारी करती है और इस वर्ष की यह 2022 की रिपोर्ट इसने जारी की है, जिसमें कहा गया है कि महामारी ने यानी कोविड नाइन्टीन के दौरान कितने वर्ष से कितने वर्ष के युवा वर्ग सबसे ज़्यादा प्रभावित हुए हैं। 15 से 24 आयु वर्ग के जो युवा हैं वे सबसे अधिक प्रभावित हुए हैं। उनके सामने रोजगार को लेकर संकट सर्वाधिक है, यानी उनके सामने वे सभी जटिल परिस्थितियां मौजूद थीं, उनके सामने ही वे परिस्थितियां और वे सभी चिंताएं बुरे स्तर की मौजूद थीं जो उन्हें बेरोजगारी के लेवल तक पहुंचाई। तो यहाँ पर 15 से 24 आयु वर्ग के युवा वर्ग के बारे में अधिक चर्चा की गई है और इनकी बेरोजगारी के बुरे स्तर के बारे में भी इस पूरी रिपोर्ट में विस्तार पूर्वक चर्चा की गई है। युवा महिलाओं को रोजगार और कामकाज की तलाश में अधिक संघर्ष करना पड़ा। इस रिपोर्ट में यह बात भी कही गई है कि पूरी दुनिया में जितना संघर्ष जो वहाँ युवा वर्ग में पुरुष को नहीं करना पड़ता, उससे ज़्यादा संघर्ष वहाँ पर युवा महिलाओं को अपने रोजगार को प्राप्त करने में या अपने कामकाज को प्राप्त करने में यहाँ पर वह करती हैं। तो इसके बारे में भी रिपोर्ट पर चर्चा की गई है। वर्ष 2020 में यदि रोजगार, शिक्षा और प्रशिक्षण के दायरे की बात करें तो इससे बाहर आने वालों की संख्या यदि युवा वर्ग की बात करें तो बढ़कर 23.3% हो गई है।
बढ़ते हैं अगली बिंदुओं की तरफ, जिसमें शामिल है भारत की स्थिति के बारे में। तो भारत की स्थिति के बारे में ILO रिपोर्ट में चर्चा की गई है कि भारत ने वर्ष 2020 और 2021 में गंभीर रोजगार के नुकसान का अनुभव किया है, क्योंकि यहाँ पर कामकाज के जो घंटे थे वर्ष 2020 और 2021 में हमने देखा वर्ष 2020 में लॉकडाउन की स्थिति थी, तो यहाँ पर जो कामकाज के घंटे थे, जो रोजगार के, के अवसर थे, वह लगभग ठप पड़ चुके थे। ऐसी स्थिति में भारत ने सबसे ज़्यादा गंभीर चुनौती का सामना किया है। रोजगार को लेकर भारत का जो स्तर था वह काफ़ी गिर गया था। कब? वर्ष 2020 और 2021 में। 2020 की तुलना में 2021 में भारतीय युवाओं के जो रोजगार है उसमें ज़्यादा गिरावट देखी गई है। इसमें इस रिपोर्ट के में पूरी चर्चा की गई है। कोविड नाइन्टीन ने किसी भी अन्य आयु वर्ग की तुलना में युवाओं को सबसे अधिक नुकसान पहुंचाया है, क्योंकि एक निश्चित आयु वर्ग जो पहले से जॉब में है वह जॉब में बना ही रहा है, जबकि युवाओं के सामने इन दो वर्षों में, तीन वर्षों में इस आयु वर्ग को रोजगार पाना और रोजगार में बने रहने का संकट इनके सामने ज़्यादा मौजूद था, इसलिए इस बारे में भी चर्चा की गई है पूरी रिपोर्ट में। यदि भारत के लेवल पर बात करें, यदि भारत की ही कुछ सर्वेक्षणों की बात करें, यानी centre for monitoring Indian economy के अनुसार इनके इनके द्वारा किए गए सर्वेक्षण के अनुसार कुछ तथ्य निकलकर सामने आए हैं, जिसमें कहा गया कि वर्ष 2020 की तुलना में वर्ष 2021 के शुरुआती नौ महीनों में भारत में जो भागीदारी दर थी, रोजगार की भागीदारी थी, वह शून्य दशमलव नौ प्रतिशत गिर गई थी। यानी वर्ष 2021 के शुरुआती नौ महीनों में युवा रोजगार भागीदारी दर में शून्य दशमलव नौ प्रतिशत की या शून्य दशमलव नौ प्रतिशत अंक की गिरावट इसमें देखी गई। अन्य स्थितियों की चर्चा करें यदि भारत के ही लेवल पर, तो भारत में पिछले 18 महीनों में जब कोरोना महामारी थी तो स्कूल बंद थे, जिसमें लगभग 24 करोड़ बच्चे जो स्कूल जा रहे थे, शिक्षा प्राप्त कर रहे थे, उनके पास ऑनलाइन एजुकेशन की जो उपलब्धता थी वह काफ़ी कम थी। यदि आंकड़ों की बात करें तो जो ग्रामीण परिवेश में गरीब बच्चों की बात करें तो उनके पास मात्र 8% ही ऐसे बच्चे थे जिनके पास ऑनलाइन शिक्षा तक पहुंच थी। यानी ग्रामीण परिवेश में, ग्रामीण क्षेत्रों में केवल इन चौरासी करोड़ बच्चों में 8% के पास ही ऑनलाइन पहुंच थी, ऑनलाइन शिक्षा तक पहुंच थी। वहीं यदि शहरी क्षेत्रों की बात करें, शहरी स्कूलों की बात करें, तो शहरी क्षेत्रों में 23% ऐसे बच्चे थे जिनके पास ऑनलाइन शिक्षा की पहुंच उपलब्ध थी। इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि शिक्षा का लेवल इन पूरे दो वर्षों में कितना गिर गया है भारत में। मात्र 8% बच्चे ही थे ग्रामीण क्षेत्रों में जो ऑनलाइन शिक्षा प्राप्त कर रहे थे इन पूरे दो वर्षों में। वहीं यदि शहरी क्षेत्रों की बात करें तो मात्र 23% ही ऐसे बच्चे थे जो ऑनलाइन शिक्षा प्राप्त कर पा रहे थे, जबकि इस समय स्कूल पूरी तरीके से बंद थे। विकासशील देशों की तुलना की गई है इस रिपोर्ट में, जिसमें कहा गया है कि विकासशील देशों में सामाजिक आर्थिक रूप से जो वंचित परिवार हैं या वंचित बच्चे हैं, उनके पास जो शिक्षा की स्थिति थी, शिक्षा तक पहुंच थी, वह लगभग शून्य हो गई थी इन दो वर्षों में। यानी शिक्षा की पहुंच।
बहुत कम होकर शून्य स्थिति तक पहुंच गई थी। स्कूल बंद होने से न केवल नई शिक्षा में गिरावट आई है, जबकि ऐसी एक नई स्थिति देखी गई है जिसे लर्निंग रिग्रेशन कहा गया है। लर्निंग रिग्रेशन एक ऐसी घटना है जहां बच्चे, हम नई शिक्षा तो वैसे भी प्राप्त नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि दो वर्ष स्कूल बंद थे, लगभग पंद्रह से अठारह महीने तक ऐसी स्थिति थी जहां बच्चे नई शिक्षा तो प्राप्त कर ही नहीं पा रहे थे, जबकि जो बच्चे पहले कुछ सीखे हुए थे वे भी वो भूल गए, यानी उन्हें नहीं पता था कि उन्होंने पहले क्या पढ़ाई की है, इसे ही और उसे भी वो भूल गए, इसे लर्निंग रिग्रेशन कहा गया। ये स्थिति कहाँ पर देखी गई? भारत में देखी गई। इसके अलावा कुछ अन्य तथ्यों में की चर्चा की गई जिसमें कहा गया कि मनरेगा ही एकमात्र ऐसा वहां पर साधन देखा गया जहां पर रोजगार उपलब्धता लगातार जारी रही, यानी पीक महीने में भी अप्रैल से अक्टूबर 2020 के दौरान, इस दौरान भी रोजगार के जो अवसर थे वे कौन प्रदान कर रहा था? मनरेगा, यानी भारत की मनरेगा स्कीम की सराहना की गई है इस रिपोर्ट में, जहां पर यदि बात करें तो महिलाओं की स्थिति यहाँ पर ज़्यादा अच्छी थी, यानी महिलाओं को रोजगार या भुगतान, रोजगार का भुगतान यहाँ पर मिल रहा था, इसलिए इसमें सराहना की गई है मनरेगा की। आगे बात की गई है कि मनरेगा के साथ साथ यहाँ पर जो एनवायरनमेंट था, कार्बन जो बाहर निकल रहा था वातावरण में, उसमें भी काफी कमी देखी गई। इस रिपोर्ट में इस बारे में भी चर्चा की गई है। इस रिपोर्ट में भारत में युवा महिलाओं की श्रम शक्ति में भागीदारी, इसके बारे में भी चर्चा की गई है, जिसमें कहा गया है कि भारत में युवा महिलाओं की श्रम बाजार में भागीदारी बहुत कम है, जो कि जो भारत में पुरुष हैं उनकी जो श्रम भागीदारी है उसकी तुलना में मात्र पाँच फीसदी है। यानी वैश्विक श्रम बाजार में यदि हम भारतीय पुरुषों की बात करें तो इनकी हिस्सेदारी 16 प्रतिशत है, जबकि वहीं युवा भारतीय महिलाओं की बात करें तो इनकी महज पाँच फीसदी हिस्सेदारी है, किसमें? वैश्विक श्रम बाजार में। इसके अलावा भारत के ही संदर्भ में अन्य बातें कही गई हैं, जिसमें कहा गया है कि भारत में घरेलू कामकाज एक अत्यधिक अनौपचारिक क्षेत्र के रूप में बनकर रह गया है। भारत में बहुत अधिक मात्रा में महिलाएं घरेलू कामकाज करती हैं, जिन्हें अनौपचारिक क्षेत्र के रूप में देखा जाता है और इसके अंतर्गत श्रम के जो कार्य हैं, उनके जो घंटे हैं, उनकी परिस्थितियां हैं, उनकी गणना नहीं की जाती। उन्हें सामाजिक सुरक्षा की जो स्थिति जो प्रदान की जाती है किसी भी औपचारिक संगठन में, वैसी स्थिति उनके पास नहीं होती, जबकि उनके साथ दुर्व्यवहार भी किया जाता है, जो किस लेवल पर हो सकता है, या तो मौखिक, शारीरिक या यौन शोषण। यानी ILO की इस रिपोर्ट में इस पर भी चर्चा की गई है कि भारत में घरेलू कामकाज करने वाली जो महिलाएं हैं उनकी स्थिति काफ़ी बुरी है। यह चर्चा की हमने भारत की स्थिति के बारे में। अब हम जानेंगे इससे संबंधित जो रिपोर्ट है उसमें क्या कुछ निष्कर्ष शामिल थे, क्या कुछ इसके निष्कर्ष दिए गए हैं। यूरोप और मध्य एशिया में यह जो बेरोजगारी दर है वह कम होकर लगभग इन वर्षों की तुलना में 16.4 प्रतिशत होने का अनुमान बताया गया है। लेकिन इस पर सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा किसका? यूक्रेन युद्ध का। यानी यूक्रेन युद्ध के कारण जो परिस्थितियां पैदा हुई हैं, जो परिणाम निकलकर सामने आए हैं, उनसे ये विभिन्न क्षेत्र, चाहे वह मध्य एशिया हो चाहे यूरोप हो, इससे प्रभावित होगा। इसके अलावा इसमें विकासशील देश भी प्रभावित होंगे।
क्योंकि कहीं ना कहीं संसाधनों की जो उपलब्धता है वह बाधित हुई है। विश्व में 2022 में यदि इन युवा बेरोजगारों की बात करें तो इनकी जो संख्या है वह तिहत्तर मिलियन है, जो कि वर्ष 2021 के 75 मिलियन से थोड़ी कम है। लेकिन अभी भी वर्ष 2019 में जो पूर्व कोरोना की स्थिति थी उससे अभी भी यह 6 मिलियन अधिक है, यानी उस समय जो स्थिति थी उससे अभी भी तिहत्तर मिलियन जो स्थिति है वर्ष 2022 में वह अभी भी इससे 6 मिलियन कम बताई जा रही है। एशिया और प्रशांत क्षेत्र की बात करें तो इसमें कहा गया है कि युवाओं की जो बेरोजगारी दर है वह वर्ष 2022 में चौदह दशमलव नौ प्रतिशत पर आ गई है और इसके बारे में भी चर्चा की गई है कि इसका अनुमान लगाया गया है कि पूरे जो वर्ष 2022 चलेगा इसमें चौदह दशमलव नौ प्रतिशत पूरा एशिया और प्रशांत क्षेत्र में बेरोजगारी का दर होगा युवाओं को लेकर। और जो यह जो बेरोजगारी का दर है, जो वैश्विक औसत लेवल है बेरोजगारी का युवाओं को लेकर, उसके ही लगभग समान देखा गया है। यानी यह भी काफ़ी बुरी स्थिति देखी गई है कि जो औसत बेरोजगारी दर है उस लेवल पर एशिया और प्रशांत क्षेत्र के लोग बेरोजगारी के लेवल पर पहुंच गए हैं। रिपोर्ट के निष्कर्ष के अन्य बिंदुओं में शामिल है युवाओं को लक्षित श्रम बाजार और कौशल विकास नीतियों से जोड़ना, यानी उन्हें श्रम बाजार से जोड़ना, उन्हें स्किल करके कुछ स्किल डेवलपमेंट वाले प्रोग्राम से जोड़कर उन्हें उनके विकास को करने के लिए मुख्य रूप से कौन-कौन सी नीतियां बनाई जा सकती हैं उनसे इन्हें संदर्भित करना, इन्हें जोड़ना इस रिपोर्ट के निष्कर्ष में शामिल किया गया है। इसके अलावा कहा गया है युवा उद्यमिता, युवा नेतृत्व वाले स्थानीय जो भी संस्थाएं हैं उनको समर्थन करना, यानी कुछ स्टार्टअप यदि शुरू हो रहे हैं जिसमें युवा वर्ग अपना पार्टिसिपेशन दिखा रहे हैं तो सरकारों को उनके जो स्टार्टअप्स हैं उनको प्रमोट करना है, उनसे संबंधित कौन-कौन से रोजगार का सृजन हो सकता है उसके बारे में मुख्य रूप से जानकारी देना है और उस क्षेत्र के जो युवा वर्ग हैं उन्हें प्रमोट करना है। ये इस रिपोर्ट के निष्कर्षों में शामिल है। इसके अलावा इनसे संबंधित का कुछ प्रावधान किए जा सकते हैं, उनकी नियमित निगरानी करना है, कौन-कौन सी पॉलिसी बनाई जा सकती है, उनका कैसे मूल्यांकन करके और युवा वर्ग को इससे संबंधित नीतियों, पॉलिसीज की जानकारी देकर कैसे उन्हें रोजगार से जोड़ा जा सकता है, इसके बारे में ध्यान देने की जरूरत है, जो कि इस रिपोर्ट के निष्कर्षों में शामिल है। यदि समाधान और सुझावों की बात करें तो विभिन्न देशों को, जो कि है ILO की रिपोर्ट अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर है, यानी विभिन्न देशों को, विभिन्न देशों की जो सरकारें हैं उन्हें टिकाऊ, हरित और ग्रीन यानी समुद्री नीति से संबंधित जो कुछ उपाय हैं इसकी इकोनॉमी से संबंधित कैसे बढ़ावा दिया जा सकता है, ग्रीन इकोनॉमी को कैसे बढ़ावा दिया जा सकता है और ब्लू इकोनॉमी को कैसे बढ़ावा दिया जा सकता है, इससे संबंधित कौन-कौन से रोजगार हैं इनके बारे में लोगों को जागरूक करना, युवाओं को जागरूक करना और इससे ही युवाओं को जोड़ना ताकि जो डिजिटल इकोनॉमी है उसको भी बढ़ावा दिया जा सके, ग्रीन इकोनॉमी को बढ़ावा दिया जा सके, ब्लू इकोनॉमी को बढ़ावा दिया जा सके, क्योंकि यहाँ पर रोजगार की अधिक संभावनाएं तलाशी जा रही हैं और रोजगार की अधिक संभावनाएं भी हैं। इस रिपोर्ट में इस इकोनॉमी से संबंधित यह भी कहा गया है कि वर्ष 2030 तक जो भी युवा हैं उनके पास अतिरिक्त चौरासी लाख रोजगार सृजित किए जा सकेंगे यदि हम हरित और ब्लू दोनों ही इकोनॉमी की तरफ ध्यान दें। इसके अलावा डिजिटल प्रौद्योगिकी के बारे में भी चर्चा की गई है कि यदि डिजिटल प्रौद्योगिकियों में संसाधनों का हम निवेश करते हैं तो युवाओं को यहाँ पर बेहतर रोजगार के अवसर प्रदान किए जा सकते हैं।
और इन्हें स्किल प्रदान करके इससे रोजगार से जोड़ा जा सकता है, जिसमें कहा गया है कि वर्ष 2030 तक यदि हम ब्रॉडबैंड इंटरनेट की सुविधा मुहैया कराते हैं या विभिन्न देश वो 2030 तक अच्छे और बेहतर ब्रॉडबैंड को उपलब्ध करवाता है, तो दुनिया भर में लगभग दो करोड़ चालीस लाख रोजगारों का सृजन किया जा सकता है, जो कि युवा वर्ग, जो कि युवा वर्ग में बेरोजगारी जो बढ़ रही है उसे कम करने में कारगर साबित होगा। अन्य समाधानों में शामिल है ब्लू इकोनॉमी, जिस पर हमने चर्चा की, ग्रीन और ब्लू इकोनॉमी डिजिटल अर्थव्यवस्थाओं को बेहतर रोजगार के लिए सृजित करना, इस पर रोजगारों का सृजन बहुत अधिक मात्रा में किया जा सकता है अभी वर्तमान स्थिति में। तो यहाँ पर विभिन्न देशों की जो सरकारें हैं उनके इस, इस क्षेत्र में ध्यान दिए जाने की ज़रूरत है ताकि बेहतर युवा वर्ग को रोजगार प्रदान किया जा सके। अर्थव्यवस्था की स्थिति के बारे में बात करें तो अर्थव्यवस्था की स्थिरता को बनाए रखने के लिए, यानी कि अब चूंकि हम देख रहे हैं कि युवा वर्ग में बेरोजगारी बढ़ रही है, तो विभिन्न देशों को अपनी अर्थव्यवस्था को स्थिर रखने के लिए ज़रूरी है उन युवाओं को रोजगार देना ताकि विकास का जो चक्रीय क्रम है वह चलता रहे। तो इस चक्रीय क्रम को चलाने के लिए, अर्थव्यवस्था को स्थिरता देने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है एक गुणवत्तापूर्ण बेहतर शिक्षा और कौशल प्रशिक्षण की। तो इसमें अर्थव्यवस्था की स्थिरता के लिए गुणवत्तापूर्ण शिक्षा और प्रशिक्षण के अवसरों की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए उन्हें यह प्रदान करने की ज़रूरत है, जिससे ILO की जो रिपोर्ट में मुख्य बिंदु शामिल किया गया था युवा बेरोजगारी के बारे में, यह यहाँ पर कम किया जा सकता है, इसमें कमी की जा सकती है। किसके माध्यम से? जब बेहतर शिक्षा उपलब्ध होगी और बेहतर जो गुणवत्ता है, स्किल है, वह वहाँ पर युवा वर्ग को प्रदान किया जा सके। तो यह था हमारा आज का पूरा विषय जिस पर हमने चर्चा की। अब हम इस पूरे टॉपिक से संबंधित प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न है आपके लिए अभ्यास प्रश्न के रूप में, आपको इसका जवाब कमेंट सेक्शन में देना है। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन संयुक्त राष्ट्र की एकमात्र त्रिपक्षीय एजेंसी है? आपके सामने ऑप्शन है विश्व स्वास्थ्य संगठन, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, विश्व व्यापार संगठन या अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। तो इसका जवाब कमेंट सेक्शन में देना ना भूलें, क्योंकि आपकी प्रतिक्रिया हमें बेहतर बनाने के लिए प्रेरित करती है। मिलते हैं कुछ नए विषय के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए। शुक्रिया।